Hello guys, welcome back to our channel Science Tracker. Guys, ये हमारी नेक्स्ट वीडियो है चैप्टर फोर की, जिसमें हम वर्टिब्रेट्स के डिवीज़न के बारे में पढ़ेंगे, Agnatha and Gnathostomata. So Agnatha को डिवाइड किया गया था किसके बेसिस पर? जॉज के बेसिस पर, जिसमें जॉज एब्सेंट होते हैं, मतलब जबड़े एब्सेंट होते हैं, एंड Gnathostomata जिसमें जबड़े प्रेजेंट होते हैं। Agnatha की एक ही क्लास है ओनली, साइक्लोस्टोमेटा। सो साइक्लोस्टोमेटा के बारे में यहाँ पर दिया है, मैंने इसको प्रॉपरली नोट्स बना के लिखा हुआ है यहाँ पर, इसके बारे में बताएंगे। एंड then Gnathostomata जिसकी दो सुपर क्लास हैं, Pisces and Tetrapoda. So Tetrapoda और पिसीज में क्या है, देखिए Gnathostomata की दोनों क्लासेस के बारे में, पिसीज के बारे में, सुपर क्लास के बारे में मैंने बताया हुआ है यहाँ पर। तो पिसीज में दो क्लास आती हैं, कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्टिक्थीज। कंफ्यूज नहीं होना है, इसको बहुत ही क्लियर तरीके से मैंने यहाँ पर बताया गया है। ओके, सो सबसे पहले हम देखते हैं Agnatha के बारे में, बहुत ही आसान है। क्या बोल रहा है, साइक्लोस्टोमेटा कैसे होते हैं? सभी लिविंग मेंबर साइक्लोस्टोमेटा के क्या हैं, एक्टोपैरासाइट हैं ऑन सम फिशेस। तो ये कुछ फिशेस के ऊपर प्रेजेंट होते हैं साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा में कौन आता है? पेट्रोमाइजॉन, मिक्सी एंड मिक्सिन। ये फिशेस के ऊपर रहते हैं as a parasite. Okay, and they have elongated body bearing six to fifteen pair of gill slits. इनके अंदर क्या होता है, गिल स्लिट्स होते हैं कितने, छः से पंद्रह पेयर। एंड कैसे होते हैं, इसकी शेप बता रखी है कि ये एलोंगेटेड होते हैं। एंड ये गिल स्लिट्स का काम क्या होता है, ये रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। सो, इसमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में ऑर्गन सिस्टम होगा, तो ऑब्वियसली कौन कौन से सिस्टम है, दो सिस्टम्स के बारे में बताया हुआ है, circulatory system and respiratory system. Respiratory system बता दिया, अभी सर्कुलेटरी सिस्टम आगे आएगा कि ये क्लोज टाइप का होता है। Okay, cyclostomes have sucking and circular mouth without jaws. Obviously Agnatha, आ मतलब एब्सेंट, ग्नेथा ग्नेथा मतलब जॉ। तो यहाँ पर क्या होता है, जॉ एब्सेंट होता है, याद करने की तो जरूरत ही नहीं है, नाम से ही पता चल रहा है। The body is devoided of scales and paired fins. Devoid मतलब एब्सेंस, कमी। बॉडी में किसकी कमी होती है, स्केल्स की एंड पेयर्ड फिन्स की। फिन्स नहीं होते, देखो ये इस एक साइड फिन प्रेजेंट है, दूसरी टाइप है ही नहीं, दूसरी साइड है ही नहीं फिन्स, ठीक है। एंड क्रेनियम क्या होता है, cranium and vertebral column are cartilaginous. Cranium होता है मतलब सर की हड्डी प्रेजेंट होती है और कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम होता है। Okay, circulation is close type, circulation ऊपर बता दिया था। Cyclostomes are marine but migrate for spawning to fresh water. ये कैसे होते हैं, साइक्लोस्टोम्स मरीन होते हैं, समुद्र के पानी में मिलते हैं, बट ये स्पॉनिंग के लिए फ्रेश वाटर में चले जाते हैं। स्पॉनिंग मतलब रिप्रोडक्शन के लिए कहाँ जाते हैं ये? फ्रेश वाटर में चले जाते हैं। एंड आफ्टर स्पॉनिंग, रिप्रोडक्शन करने के बाद कुछ ही दिनों में ये मर जाते हैं, they die. After spawning they die within few days and their larva after metamorphosis return to ocean. मतलब एक कितनी ब्यूटीफुल साइंस यहाँ पर क्रिएट हो रही है, ज़रा सोचो। रिप्रोडक्शन के लिए मतलब रहते ये मरीन वाटर में है, समुद्र के पानी में रह रहे हैं, इनका प्लेस है, बट रिप्रोडक्शन के लिए साफ पानी में जाते हैं, बिल्कुल फ्रेश वाटर में। एंड कुछ ही दिनों में रिप्रोड्यूस करने के बाद ये वहीं मर जाते हैं। एंड then इनका जो लार्वा होता है, जब वो मेटामॉर्फोसिस कर लेता है, मेटामॉर्फोसिस मतलब जब फिजिकली डेवलपमेंट हो जाता है उसका, तब ये वापस किस में आ जाता है? मरीन वाटर में। मतलब क्या है कि भाई पैदा हुए साफ पानी में और वापस जब बड़े हो गए तो चले गए फिर से समुद्री पानी में। तो क्या है, आप इसको एक ट्रिक बनाकर याद कर सकते हो। ट्रिक कैसे बना सकते हो, आप अपने किसी भी फ्रेंड को नाम दे दो साइक्लोस्टोमेटा का, कि भाई तू साइक्लोस्टोमेटा है। साइक्लोस्टोमेटा है मतलब देखो तुम्हारे माँ बाप तुमको लेकर आए थे आ, साफ पानी में, है ना, तुम्हें साफ पानी में ले जाके पैदा किया, लेकिन तुम भाई हो वही गंदी नाली के कीड़े <laughs> जाकर पैदा होने के बाद जब बड़े हुए तो दोबारा वापस वहीं चले गए। मतलब एक फनी हो जाएगा किसी को भी नाम देना, बट किसी बायोलॉजी वाले को ये नाम मत देना, वो समझ जाएगा, ठीक है। ओके, सो हम नेक्स्ट पढ़ते हैं अब कॉन्ड्रिक्थीज। अब कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज कहाँ से आएगा? इसका Agnatha तो हो गया, ये आएगा gnathostomata में, जिसमें जॉस प्रेजेंट होते हैं। सो इसके बारे में मैंने यहाँ नहीं बनाया है, इसका रीज़न है बिकॉज मुझे यहाँ पर कंपैरिजन करके लिखना था, एंड यहाँ कंपैरिजन करके जो मैंने लिखा है ना बहुत ही आसान है, इसे आपको सिर्फ एक दो पॉइंट्स याद करने पड़ेंगे और पूरा याद हो जाएगा। सो, देखो क्या है gnathostomata की फर्स्ट क्लास कॉन्ड्रिक्थीज एंड दूसरी है ऑस्टिक्थीज। क्या है सबसे पहले, they are marine animal with streamline body, marine animal है एंड स्ट्रीमलाइन बॉडी है, मतलब धारा रेखित इनका शरीर है। एंड हैव कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन, इनका जो एंडोस्केलेटन है वो कार्टिलेजिनस होता है। सो, यहाँ लिखा है, ये मैंने ऊपर नीचे इसलिए किया हुआ है गाइस बिकॉज ये कंपैरिजन करना था। एक बार मैं बुक में से पढ़ा देती हूँ, फिर आपको कंपैरिजन करके बताऊंगी कि कितना आसान है ये। Mouth is located ventrally, mouth कैसा होता है? वेंट्रली होता है। वेंट्रल मतलब ये वेंट्रल सरफेस है, ठीक है, हमारा भी वेंट्रल सरफेस पर ही माउथ होता है, सेम एज कॉन्ड्रिक्थीज में होता है वेंट्रल माउथ, ठीक है। And notochord is persistent throughout the life. Notochord कहाँ होती है? पूरी लाइफ प्रेजेंट होती है, एटलीस्ट फाइनली नोटोकॉर्ड प्रेजेंट मिली फुल लाइफ में। And gill slits are separated without operculum. Gill slits present हैं बट गिल स्लिट्स की कवरिंग, ऑपरकुलम मतलब कवरिंग, कवरिंग एब्सेंट है, ओके।
And the skin is tough containing minute placoid scale. Skin tight होती है, टफ मतलब टाइट होती है, एंड छोटे छोटे प्लेकॉइड स्केल होता है। प्लेकॉइड स्केल मतलब कांटे टाइप स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। And placoid teeth are modified placoid scale. अब ये प्लेकॉइड स्केल के बारे में, टीथ के बारे में बताया हुआ है। टीथ कैसे होते हैं, देखो स्किन कैसी है प्लेकॉइड स्केल की, सच एज ये एनिमल है, ये एक फिश है एंड इसकी स्किन एक प्लेकॉइड स्केल से कवर्ड है, ओके। एंड यही स्किन टीथ में कन्वर्ट हो गई, यही टाइट स्किन टीथ में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। तो टीथ कैसे होते हैं, मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं, okay. And their jaws are very powerful, इनके जॉ बहुत पावरफुल होते हैं, जबड़े। These these animals are predaceous, ये इनका एक डिस्टिंक्टिव फीचर है कि ये प्रेडेशियस एनिमल होते हैं, मतलब अपने uh, जो कार्निवोरस टाइप होते हैं, ठीक है। प्रेडेशियस मतलब सामने वाले को मारकर खा जाते हैं। And due to absence of air bladder they have to swim constantly to avoid sinking. मतलब सिंकिंग मतलब डूबना, ये कॉन्स्टेंटली स्विम करते रहते हैं जिससे कि ये डूबे ना पानी में, ठीक है। तो इस इसको क्या कहा जाता है कि इनके अंदर बायोन्सी की पावर नहीं होती, मतलब नीचे गए और ऊपर आ गए, ऐसी कोई पावर नहीं होती, कॉन्स्टेंटली पानी में स्विम करते रहते हैं। तो इसे क्या कहते हैं कि इनके अंदर एयर ब्लैडर भी एब्सेंट होता है, ठीक है। And heart is two chambered, इनका जो हार्ट है वो कैसा होता है, two chambered, okay. And some of them have electrical organs. अब ये भी क्या है, एक डिस्टिंक्टिव फीचर है कि इनमें कुछ टाइप के ऐसे होते हैं कि जिनमें इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। कुछ ऐसी फिशेज होती हैं like as torpedo electric organ and and some has poisonous sting. कुछ इस टाइप की फिशेज होती हैं जिनमें पॉइजन पॉइजनस स्टिंग होता है, मतलब स्टिंग मतलब डंक, ओके, ऐसा डंक होता है जो कि पॉइजनस होता है। तो कुछ ऐसी भी फिशेज होती हैं। एंड ये पोइकिलोथर्मस एनिमल है, ये भी एक अलग से फीचर मैंने बना रखा है। पोइकिलोथर्म मतलब cold blooded animals. Cold blooded animals मतलब जो कि अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते, तो जैसे जैसे टेम्परेचर चेंज होता है ये उस टेम्परेचर में जी नहीं पाते। लाइक हम लोग ह्यूमन बींग्स, हम लोग जैसे टेम्परेचर चेंज होता है हम टेम्परेचर को झेल सकते हैं, बट कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं कि टेम्परेचर चेंज होता है तो वो उस टेम्परेचर को झेल नहीं पाते और उस टेम्परेचर से बचने के लिए बरो बनाकर अंदर चले जाते हैं। एंड अब देखो इसका दूसरा देखो ऑस्टिक्थीज। ऑस्टिक्थीज क्या होते हैं, it include both marine and fresh water. अब है ना साथ में कंपैरिजन करते चलना, ओके।
Marine and fresh water animal हैं। ये कैसे थे? ये ओनली मरीन थे, फ्रेश वाटर नहीं थे। माउथ कैसा होता है इनका? टर्मिनल होता है, इनका माउथ वेंट्रल था। इसमें भी जॉ प्रेजेंट होते हैं, इसमें भी जॉ प्रेजेंट हैं, जॉ तो प्रेजेंट ही होंगे gnathostomata है तो। स्किन कैसी होती है? साइक्लोइड या फिर टीनॉइड स्केल की होती है। और इनकी स्किन कैसी थी? प्लेकॉइड स्केल्स की। नोटोकॉर्ड लार्वल स्टेज में प्रेजेंट होती है, बट जैसे जैसे अडल्ट स्टेज आती है वो वर्टिब्रल कॉलम में चेंज हो जाती है। फोर पेयर्स प्रेजेंट होते हैं गिल्स के एंड अपर कुलम से कवर्ड होते हैं, मतलब गिल्स की कवरिंग यहाँ पर प्रेजेंट होती है और यहाँ पर एबसेंट थी। हार्ट टू चैम्बर्ड होता है, सेम है यहाँ भी यहाँ भी। एंडोस्केलेटन बोनी होता है और इसका एंडोस्केलेटन कैसा था? कार्टिलेजिनस। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, सेम सेक्सेस सेपरेट, बट ये विविपेरस होते हैं कॉन्ड्रिक्थीज, मतलब बच्चे पैदा करते हैं। और जो ऑस्टिक्थीज हैं वो ओवीपेरस होते हैं, ये अंडे देते हैं। एंड फर्टिलाइजेशन यहाँ पर एक्सटर्नल होता है ऑस्टिक्थीज में और कॉन्ड्रिक्थीज में इंटरनल होता है। एंड इनमें बायोन्सी की पावर होती है, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये कॉन्स्टेंटली स्विम ही करते रहेंगे ज़िंदगी भर, नहीं। डेवलपमेंट इनमें डायरेक्ट होता है, कॉन्ड्रिक्थीज में भी डायरेक्ट होता है। इनका डिस्टिंक्टिव फीचर सेम है कि ये भी पोइकिलोथर्म्स थे, ये भी पोइकिलोथर्म्स हैं। पोइकिलोथर्म्स के बारे में मैंने आपको बताया कि ये अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते और आ, क्या होता है, जैसे जैसे सीजन चेंज होता है टेम्परेचर से बचने के लिए बरो बनाकर अंदर चले जाते हैं। ठीक है गाइस, सो ये सब था। अब क्या है, gnathostomata की एक और क्लास बची है Tetrapoda. सो Tetrapoda के बारे में एक नेक्स्ट वीडियो में पूरा कवर अप कर लेंगे। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट एंड लास्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।